Islamabad United versus Quetta Gladiators. तो Quetta Gladiators इस साल बहुत ज़बरदस्त परफॉर्म कर रही है, सेकंड पोजीशन पे बैठी हुई है, पाँच में से चार जीत के एक मैच हारी है। इनका बात किया जाए तो लेट इनका स्टार्ट हुआ है और बहुत सारे ऐसे लीग होते हैं जिसमें कुछ टीम पिछड़ जाती है स्टार्टिंग में और लास्ट में एक बैक पीछे से उठती है। जैसे I L T twenty में आपने देखा दुबई कैपिटल्स को नीचे से उठ के फाइनल खेल के गई। तो ये टीम कुछ वैसा ही परफॉर्म अब दिखा रही है। इनके बैट्समैन सारे इनफॉर्म दिख रहे हैं, स्पिन बॉलिंग डिपार्टमेंट गजब के फॉर्म में आ चुका है। प्लस अगर बात किया जाए तो एक ही खामी दिख रही है फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट, लेकिन उसमें भी नसीम शाह का भाई उसने अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया लास्ट मैच में, तो फास्ट बॉलिंग थोड़ा बहुत ठीक है। रुमान रईस अगर अच्छा बॉलिंग करने लगे तो ये टीम अनबीटेबल फिट हो जाएगी, क्योंकि इनका बैट्समैन जबरदस्त फॉर्म में, ऊपर से नीचे डाउन मिडिल ऑर्डर भी स्ट्रॉन्ग हो चुका है। इनका बात किया जाए तो टॉप ऑर्डर जबरदस्त फॉर्म में। कंसर्निंग डिपार्टमेंट इनका सिर्फ है मिडिल ऑर्डर, जहाँ पर राइलू रूसू नहीं चल रहे हैं, सरफराज अहमद को बेकार में ढोया जा रहा है। हाँ, नीचे का जो इनका लोअर डाउन का फिनिश ऑर्डर है वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, रदरफोर्ड ने फिनिश करके दिखाया। और बॉलिंग तो इनका अनबीटेबल लग रहा है मुल्तान सुल्तान के बाद, क्योंकि इनके पास गजब के अभी उस्मान तारिक करके एक मिस्ट्री स्पिनर है और रन दे ही नहीं रहा है। प्लस अबरार अहमद है, वो भी रन नहीं दे रहे हैं। और फास्ट बॉलिंग डिपार्टमेंट भी ज़बरदस्त है इनका, तो ये टीम भी अनबीटेबल दिख रही है और ये अब फॉर्म में आ रही है, तो मैच शानदार होने वाला है। मार्केट फेवरेट अगर बात किया जाए तो क्वेटा को मान के चल रही है छियासठ पैसा, इस्लामाबाद चौ, चौ, चौंतीस चौंतीस पैसा। क्यों ना हो, क्वेटा ने परफॉर्म किया, एक ही मैच हारी है, इसलिए फेवरेट भी एकदम सही रेट चल रहा है। तो कौन सी टीम जीतेगी, फुल कंपेयर किया जाएगा, सेशन कैसे घटेंगे, कौन सा मैच कैसे उड़ सकता है, कहाँ से उड़ सकता है, सेशन कहाँ से येस not हो सकता है, टीम प्रीव्यू देखा जाएगा, फैंटेसी टिप्स बताया जाएगा ड्रीम इलेवन के बारे में, किसको हेड टू हेड और ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन चूज कर सकते हैं, ए टू जेड बात किया जाएगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। देखिए रावलपिंडी में मैच है, हाई स्कोरिंग वेन्यू है, 190 यहाँ पे एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर है, और यहाँ पे हाई से हाई 200, 300, 300 तो ज़्यादा हो गया, 250 भी चेज होता है, हुआ भी है लास्ट ईयर। तो ये घबराने का बात नहीं है, बीस तीस पैसा फर्स्ट इनिंग में लग जाए तो खा के आइएगा, एकदम खा के आइए, तगड़ा यहाँ पे मतलब प्रॉफिट होने का गारंटीड है, क्योंकि बहुत अच्छा बैटिंग सरफेस है, ऊपर से ड्यू भी प्रिवेल कर जाएगा। और कराची जितना बड़ा डायमेंशन दिख रहा है ना, उससे छोटा डायमेंशन है इसमें, तो ये एक फ़ायदे की बात है। पीएसएल पूरा पंटर फ्रेंडली है और पंटर को इतना कमवा के दे रहा है कि मत पूछिए, जो नहीं खेल रहा है वो बेवकूफ़ है, बस यही बोलूँगा। तो चलिए साढ़े सात बजे ये मैच खेला जाएगा, कल दो मैच है, उसमें से ये दूसरा मैच है। और अगर बात किया जाए, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है सेशन और मैच से रिलेटेड कौन सी टीम जीतेगी, सेशन यस होगा नॉट होगा, तो राठौर प्रिडिक्शन जीरो सेवन दिख रहा होगा, सर्च करिए Telegram पे जाके ज्वाइन हो जाइए। यही हमारा Telegram चैनल है और एक ही नंबर से ऑपरेट करते हैं। बहुत सारे फेक हमारे नाम से दिखेगा, मेरा ही फोटो लगा के चैनल बनाया हुआ है यूट्यूब पे भी और Telegram पे भी। एक नंबर है जो है seven four two eight five two five seven six seven, इस नंबर के अलावा कोई भी नंबर हमारा नहीं है, ठीक है। बाकी आपको हर वीडियो के नीचे, हर वीडियो के नीचे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता ही है ना, क्लिक करिए, वहाँ लिंक मिलेगा, Telegram को ज्वाइन हो जाइए। डेमो आता है, सेशन का मैच आता है, तो क्यों नहीं ज्वाइन होना है, फ़ायदा आपका है, मेरा क्या जा रहा है, मेरा कुछ नहीं जाएगा, लॉस में आप ही हो। और बाकी इसको भी स्कैन करके ज्वाइन हो सकते हो।
अब बात करते हैं वेदर का बात, तो वेदर 25 डिग्री का है, चांसेस हो रहे हैं निगेटिव, ह्यूमिडिटी हाई लेवल पे, तो ड्यू फैक्टर प्रिवेल करेगा ही करेगा और सेकंड बैट को यहाँ पे बहुत एडवांटेज रहता है। इकलौता ऐसा वेन्यू है जहाँ पे चेज हो जाता है, हाई स्कोर लगता है वो भी चेज हो जाता है। लास्ट ईयर ही बात करें ना तो मैक्सिमम टाइम 200 प्लस यहाँ पे लगा और चेज हुआ है, तो ये ध्यान रखिएगा। काफ़ी अच्छा बैटिंग सरफेस है, सेशन आपको नॉट नहीं करना है, जितना नीचे आपको सेशन मिले उतना यस करके चलना है। नहीं लगेगा कि नहीं लगेगा, लेकिन लग जाएगा, ये होगा यहाँ पे। अब देखिए 18 मैच हुआ है ना यहाँ पे, 7 बार फर्स्ट बैट, 11 बार सेकंड बैट जीती है। 190 का एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर है और दो सौ बासठ का हाईएस्ट स्कोर है मुल्तान का, और 91 है इस्लामाबाद का लोएस्ट स्कोर। यहाँ पे भी अगर बात करें तो दो सौ तिरपन तक पहुँच गई थी इसको चेज करते करते टीम, ये शायद क्वेटा से ही मैच था जहाँ तक मुझे याद है। और देखिए 18 मैच में से सिर्फ 2 मैच ऐसा हुआ जिसमें 150 से नीचे लगा है, और इससे नीचे स्कोर लगा तो एक्सपेक्ट ही मत करिए कि घोड़ा उड़ेगा और कुछ उड़ेगा या रेट भी ऊपर जाएगा, एकदम डेड मैच हो जाएगा वो, ठीक है। 150 टू 169 यहाँ पे 2 बार लगा है, 170 टू 189 5 बार और एबव 190 9 बार, मतलब 50% मैचेस यहाँ पे 18 में से 9 मैच ऐसे हुए हैं जो हाई स्कोरिंग हुए हैं और उसमें भी चेज हुआ है मैक्सिमम मैचेस। देखिए 197 का एक ऐसा मैच था जो डिफेंड हुआ, बाकी सब चेज हुआ होगा। देख सकते हैं 197 पीएचएन मारी, 24 रन से जीत गई। ये 5 विकेट जो गिरा उसमें 4 विकेट पेसर्स को, 1 विकेट स्पिनर्स को, 8 विकेट जो गिरा उसमें 6 विकेट स्पिन फास्टर को और 2 विकेट स्पिनर्स को। तो पेसर्स यहाँ पे ज़्यादा डोमिनेट करता ही है। जो भी फ्लैट डेक होता है और ड्यू फैक्टर पड़ता है वहाँ पे फास्टर ही कारगर रहेगा, ना कि स्पिनर्स। स्पिनर्स को कुछ खास मदद नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पे बॉल कोई स्पिन होगा नहीं और हल्का सा आगे पीछे करेगा बैट्समैन, स्लॉट में बॉल जाएगा, मारेगा छक्का, ठीक है। 201 रन यहाँ पे देखिए ना, कराची मारी थी, 204 रन मार के इस्लामाबाद जीती हुई, और इस्लामाबाद का इस वेन्यू पे अच्छा परफॉर्मेंस निकलता है, 6 विकेट से जीती। 5 विकेट जो गिरा वो पेसर्स का ही निकाला हुआ था और ये 4 विकेट में 2 विकेट पेसर्स, 1 विकेट स्पिनर्स को। लास्ट मैच देखिए 179 का टारगेट यहाँ पे क्वेटा मारी, फिर इस्लामाबाद जीत गई। तो क्वेटा से एक मैच हुआ है, हाई स्कोरिंग मैच ही हुआ है फर्स्ट बैट करके, और इस्लामाबाद उसको चेज भी की है। 6 विकेट जो गिरा वो 6 पेसर्स ने निकाला और 8 विकेट में से 5 विकेट पेसर्स, 3 विकेट स्पिनर्स को। 28 विकेट है पेसर्स के पास लास्ट 3 में और 7 विकेट है स्पिनर्स के पास। तो पेसर्स यहाँ पे dream 11 point of view से आपके लिए बेहतर ऑप्शन है, ये ध्यान रख के आपको चलना है, उनको ज़्यादा पिक करना, ज़्यादा पॉइंट देके जा सकते हैं। अब हेड टू हेड में बात कर लेते हैं तो 18 मैच हुआ है इन दोनों के बीच में, जहाँ पे इस्लामाबाद 9 जीती है और क्वेटा 9 जीती है। तो दोनों ही टीम ऐसा कुछ है नहीं कि डोमिनेट कर रही है एकदम, मतलब नेक टू नेक चल रहा है और ज़बरदस्त मुकाबला होने का पूरा संभावना है, स्टैट्स भी वही बता रहा है हमें। और रावलपिंडी में 2 मैच हुआ है, एक इस्लामाबाद एक क्वेटा, यहाँ भी नेक टू नेक है, कोई डिफरेंस नहीं पता कर सकते हैं। पाकिस्तान में भी देखिए 4 मैच हुआ है, चार चार मैच, 8 मैच में से चार चार मैच दोनों ही टीम जीती है। तो स्टैट्स भी एकदम नेक टू नेक है, दोनों ही टीम जबरदस्त फॉर्म में भी आ चुकी है, नेक्स्ट लेवल मैच होने का गारंटी, एकदम जैकपॉट होने का संभावना है ये मैच।
पाँच मैच लास्ट फाइव में से इस्लामाबाद तीन है, क्वेटा दो है। तो यहाँ पे एक इस्लामाबाद का थोड़ा सा अपर हैंड देखने को मिल रहा है according to the stats. Islamabad last match win, loss loss loss, फिर विन। तो यहाँ पे ठीक है, एक मैच यहाँ विन किए बहुत दिन बाद, तीन मैच हारने के बाद। वही यहाँ पे ये भी विन है, लास्ट मैच ये भी हारी थी, फिर विन विन विन। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे लास्ट पाँच में से चार विन है क्वेटा के पास, दो विन है इस्लामाबाद के पास। तो Quetta is the clear favourites according to the stats, according to the form. But match शाम के टाइम में कुछ भी हो सकता है, मैच रिपोर्ट पे चलता है और रिपोर्ट अपना शानदार आ रहा है, कमवा के दिया जा रहा है सेशन और मैच दोनों में। पंटरों को आप भी जुड़ सकते हैं, कमा सकते हैं seven four two eight five two five seven six seven पे मैसेज करके। टीम कंपेयर करते हैं दस दस मैच दोनों का लास्ट का, ठीक है। इस्लामाबाद दस खेली है तो चालीस परसेंट का विन परसेंट, मतलब चार मैच जीती है लास्ट दस में, और एवरेज फर्स्ट बैटिंग करते हुए एक सौ अड़सठ तक ही पहुंच रही है। तो सेशन खेलिए इस हिसाब से, यस यस नहीं, लेकिन रावलपिंडी का स्टेडियम है तो यहाँ पे इससे बेहतर स्टैट्स में रावलपिंडी में जो होगा उस हिसाब से खेल सकते हैं, यस करके चल सकते हैं, बेटर रहने वाला है। दो सौ नौ हाईएस्ट है, एक सौ सात इनका लोएस्ट है। यहाँ देखिए ये इनका बहुत बेहतर परफॉर्मेंस है, सिक्सटी परसेंट का विन परसेंट है, मतलब लास्ट दस में से छः मैच जीत के आ रही है, और एवरेज फर्स्ट बैटिंग करते हुए भी ज़्यादा रन मार रही है, एक सौ चौरासी तक पहुँच रही है। दो सौ तिरपन हाईएस्ट है और एक सौ इकतीस इनका लोएस्ट है। अब रावलपिंडी में बात कर लेते हैं, दोनों का ही होम ग्राउंड नहीं है, लेकिन इस्लामाबाद नौ मैच खेली और ये छः मैच खेली, तो इस्लामाबाद यहाँ पे ज़्यादा मैच खेली तो ज़्यादा एक्सपीरियंस है, लेकिन एक्सपीरियंस कोई काम का है नहीं। तैंतीस परसेंट का विन परसेंट रेशियो है, जो कि कुछ खास नहीं, खराब ही बोल सकते हैं, और एवरेज फर्स्ट बैट करते हुए भी एक सौ सत्तर तक ही पहुँच रही है। अब यहाँ पे इतना रन मारेगी तो कहाँ से जीतेगी? अब वही चेज में जाके यहाँ तक पहुँच रही तो ठीक है, लेकिन एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर है, इसलिए हारने का इनका कंसर्निंग जो है ये इसलिए है क्योंकि यहाँ पे इनका रन जो है एवरेज फर्स्ट बैट करते हुए वो दो सौ, एक सौ नब्बे होना चाहिए, जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है इस वेन्यू पे, लेकिन है नहीं, तभी हार रही है ये। हाईएस्ट स्कोर दो सौ नौ का है और लोएस्ट है इक्यानवे का। अब देखिए विनिंग परसेंटेज इनका देखिए छः में से पचास परसेंट, मतलब तीन मैच जीती तीन मैच हारी, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी का ही है। एवरेज फर्स्ट बैटिंग स्कोर इनका बेहतर है, वन नाइन्टी फाइव इतना पहुंच रही है, और यहाँ पे दो सौ तिरपन भी इनका हाईएस्ट भी ज़्यादा और एक सौ चालीस भी इनका लोएस्ट है। तो यहाँ ओवरऑल क्वेटा इस वेन्यू पे भी डोमिनेट करते हुए देखने को मिल रही है। अब सेशन टिप्स देख सकते हैं हम यहाँ पे कि छः ओवर में फर्स्ट इनिंग में यहाँ पे तिरपन रन लगता ही लगता है, इससे नीचे मिले यस करके चलिए, और सेकेंड इनिंग में छप्पन है, थोड़ा हाई है क्योंकि चेज ज़्यादा हो जा रहा है। फिर वहाँ पे सेकेंड इनिंग में दस ओवर में सेवेंटी एट है फर्स्ट इनिंग में, इनका एट्टी फोर है। पंद्रह ओवर में एक सौ अड़तीस है और यहाँ एक सौ पैंतीस है, बीस ओवर में एक सौ चौरासी है और यहाँ एक सौ नब्बे है। तो होप करता हूँ इस हिसाब से सेशन खेलिएगा तो ज़्यादा आपके एक्यूरेसी बढ़ने के चांसेस पूरे पूरे हैं। प्लेइंग इलेवन का बात करें, इस्लामाबाद की तरफ से Alex Hales, Colin Munro, Agha Salman, Shadab Khan, Azam Khan, Jordan Cox, Imad Wasim, Faheem Ashraf, Naseem Shah, Hunain Shah और रुमान रईस। तो ये भी ठीक बॉलिंग किया है और यही होता है फॉर्म देखने का कि लास्ट मैच में कैसा परफॉर्म किया। चलिए लास्ट ओवर पिटा गया, लेकिन उससे पहले डोमिनेशन था इस बॉलर का, तो यही फॉर्म कैरी होता है और आदमी को समझ में नहीं आता है। यही घोड़ा उड़ा देगा यहाँ पे तो आपको समझ में नहीं आएगा, लेकिन फॉर्म ये कैरी कर रहा है, ये दिख नहीं रहा है पब्लिक को, ये देखने का नजरिया होता है। रदरफोर्ड का भी वैसा था, बीस पच्चीस बीस पच्चीस रन मार रहा था, एक बैग उड़ा दिया ना घोड़ा।
फॉर्म में है, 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 ये फॉर्म में नहीं है बस, ये भी फॉर्म में नहीं है, ये भी फॉर्म में नहीं, बाकी सब फॉर्म में है। इधर देखिए क्वेटा के जेसन रॉय फॉर्म में, सऊद शकील फॉर्म में, ख्वाजा नफे फॉर्म में, Rilee Rossouw out of form, Sarfaraz Ahmed out of form, Sherfane Rutherford, Akeal Hosein form में, Wasim junior next level bowling, Sohail Khan एक फालतू का चेंज किया है, कोई काम करने, उस्मान तारिक गजब ऑप्शन है, अबरार अहमद, ये दोनों तो मतलब मैच को घुमा दे रहे हैं। सेशन नॉट करना है, दिख जाए छः से दस ओवर में इनका ओवर आएगा एकदम नॉट होगा सेशन, ध्यान दे दीजिएगा। एलेक्स हेल्स का बात कर लेते हैं, देखिए forty seven twenty one two छत्तीस बाईस, ये फॉर्म में है और अच्छा खेलेगा ही खेलेगा। और इस वेन्यू पे इन लोगों को फ्लैट डेक चाहिए, अंग्रेज को, इंग्लिश बैट्समैन को मारेगा रन, ठीक है। आगा सलमान पच्चीस चौदह तैंतीस बावन चौंसठ, ये लास्ट तीन मैच जो इनका नहीं लग रहा है, लेकिन दिख रहा है कि ये बड़ा खेलेगा और इनको बॉलिंग भी कराया जा रहा है तो बेस्ट ऑप्शन है। देखिए एक एक विकेट भी निकाला है, उससे पहले विकेट नहीं था जहाँ रन लगा है, अब जहाँ रन नहीं लगा वहाँ विकेट निकाला। दोनों का अगर लेके जाएगा बैटिंग और बॉलिंग से कंट्रीब्यूट करेगा तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए एक नंबर ऑप्शन है ये। कोलिन मुनरो बिरासी इकहत्तर बीस आठ पाँच, दो मैच से फॉर्म में आ चुके हैं तो इनको पिक कर सकते हैं आप। शदाब खान दस छः दो एक ग्यारह चौहत्तर जीरो दो दो एक एक। अब बॉलिंग बढ़िया हो रहा है तो बैटिंग खराब हो गया इनका, यही है इनका हाल। बॉलिंग ऑलराउंडर ना, चलिए बॉलिंग से ही इनको ज़रूरत है टीम को, बैटिंग करने के लिए बहुत लोग हैं। आजम खान भी फॉर्म में है, लास्ट मैच बैटिंग नहीं है, पचहत्तर एक तेरह उन्नीस पचास, अच्छे फॉर्म में ये घोड़ा उड़ा सकता है, विकेट तीन चार जल्दी चल जाए तो एक्सपेक्ट करिए कि ये यहाँ पे फॉर्म में है तो थोड़ा सा तो रन जरूर मारेंगे और आपको रेट तो जरूर ला के देगा। इमाद वसीम एकदम आउट ऑफ फॉर्म है, एक जीरो जीरो एक जीरो, बैट से इनसे कोई कंट्रीब्यूशन नहीं हो रहा I L T twenty से ही। जॉर्डन कॉक्स तेरह उन्नीस इकतालीस दो ग्यारह, ये भी आउट ऑफ फॉर्म है। फ़हीम अशरफ भी फॉर्म में नहीं है, एक बीस एक तेरह बत्तीस जीरो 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 दो तीन। देखिए लास्ट तीन मैच में यहाँ पे परफॉर्मेंस ना बैट से है ना बॉल से, कोई फ़ायदा नहीं इसको पिक करके, बहुत सारे ऑप्शन है हमारे पास। नसीम शाह का बात कर लेते हैं तो बॉलिंग ठीक ठाक कर रहे हैं, एक एक दो दो एक पाँच छः सात विकेट है लास्ट पाँच मैच में। इधर देखिए जीरो एक जीरो जीरो जीरो, इनसे बेटर ऑप्शन और फास्ट बॉलिंग में सबसे बेटर ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास नसीम शाह ही है। हुनैन शाह एक जीरो एक जीरो दो, अब ये ठीक बॉलिंग कर रहा है, हो सकता है विकेट निकाल लेगा, आप इनको पिक कर सकते हैं, लेकिन सबसे बेटर ऑप्शन इनका नसीम शाह ही है बॉलिंग डिपार्टमेंट में। फास्ट बॉलिंग ही कंसर्न है, नहीं तो ये टीम अच्छा परफॉर्म कर देती। जेसन रॉय इकलौता संभाल के रखा है टीम को, बावन बारह सैंतीस चौबीस फिफ्ट सेवेंटी फाइव, ये फॉर्म में दिख रहा है और इस मैच में भी परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि सरफेस में जब कुछ है नहीं तो आउट होने की संभावना बहुत कम होती है। ख्वाजा नफ़े दो छत्तीस नौ साठ छः, ये प्लेयर में दम है, लेकिन लास्ट मैच परफॉर्म नहीं किया, फिर हो सकता है यहाँ पे देखिए इनका वही पैटर्न चल रहा है, साठ के आस नौ छत्तीस के आस दो, फिर यहाँ पे बड़ा खेल सकते हैं। सौ शकील चौबीस चौबीस दो चालीस चौहत्तर, इनके पास फॉर्म है और ये अच्छा बैट्समैन भी है, ठीक है। राइली रूसो छः तीस चौंतीस अठारह चौदह, आउट ऑफ फॉर्म प्लेयर है, तो इनको हटा के चलिए, इनसे बेटर ऑप्शन है हमारे पास, तो रिस्क क्यों लेना। सरफराज अहमद सबसे बकवास ऑप्शन तीन एक ग्यारह जीरो तीन सात। ये बीस पैसा जो कणाची लगी ना, रीज़न यही था इसको ऊपर भेजना, यही सब स्पॉट फिक्सिंग होता है। ये बॉल खाएगा विकेट दे के जाएगा, थोड़ा सा और रुक जाता ना तो मैच ही हार जाएगा जाती यहाँ पे क्वेटा। जल्दी आउट हो गया, वो भी नहीं सोचा था उसको आउट होना था, लेकिन और बॉल खा के आउट होना था। अकील हुसैन दो एक दो दो एक छः सात एक आठ विकेट है, बढ़िया बॉलिंग कर रहा है। इनका स्पिन डिपार्टमेंट ही इनको बचा के रखा हुआ है। रदरफोर्ड fifty eight twenty one twenty nine चौदह बीस। देखिए यहाँ पे आपको मैं बोल रहा हूँ ना, ये फॉर्म दिख रहा था, साथ दे रहे थे, मैच को भी ख़त्म किया यहाँ पे। इसलिए यहाँ पे देखिए अब कोई भी फिनिश करने के लिए ना, घोड़ा उड़ाने के लिए कोई लंबा पारी खेलने का ज़रूरत ही नहीं है। तीस पैंतीस रन तेज मार देगा, घोड़ा उड़ जाएगा। तो वही किया ना इसने, एक भी चौका नहीं था, खाली छक्का मार के जीता है। और ये उससे पहले भी यहाँ Australia versus W West Indies में घोड़ा उड़ा के आया था ये प्लेयर, तो ये देख के बनता है कि इसके पास फॉर्म था, ठीक है। एक ज़ीरो तीन एक एक Mohammad Wasim junior last match इनका थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया, लेकिन बॉलिंग ज़बरदस्त कर रहे हैं ये ओवरऑल टूर्नामेंट में। सोहेल खान ज़ीरो एक दो ज़ीरो चार, फालतू बॉलर हटाइए इनसे, बेटर ऑप्शन हमेशा वसीम जूनियर ही होंगे। तीन एक तीन एक दो तीन तीन छः तीन नौ एक दस विकेट है लास्ट पाँच में, बेस्ट ऑप्शन है, इनके साथ इनको भी पिक कर सकते हैं। दो ज़ीरो पाँच तीन तीन छः पाँच ग्यारह दो तेरह विकेट है इनके पास लास्ट फाइव मैच में, और ज़बरदस्त बॉलर है, रन तो देता ही नहीं है, और इनको मारना भी बहुत डिफिकल्ट है, रुक के बॉलिंग करता है, ऊपर से बहुत सारा वेरिएशन है इनके पास। एक अच्छा फाइंड है और जल्दी ही आपको पाकिस्तान लाइनअप में देखने को मिलेगा इंटरनेशनल में। Azam Khan, Rilee Rossouw, Alex Hales, Colin Munro, Jason Roy, Saud Shakeel, Agha Salman, Shadab Khan, Akeal Hosein, Naseem Shah और अबरार अहमद। कैप्टन के लिए बात कर ले तो शादाब खान अच्छे ऑप्शन है और वाइस कैप्टन आगा सलमान अगेन ये भी ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं। दूसरे ऑप्शन का बात कर लेते हैं तो जेसन रॉय के पास भी फॉर्म है हेड टू हेड में, और कोलिन मुनरो भी वाइस कैप्टन में ज़बरदस्त ऑप्शन हो सकते हैं आपके लिए। सौद शकील एक बार ट्राई कर सकते हैं ग्रैंड लीग में कैप्टन के लिए, ये भी लग रहा है आज खेलेगा, बड़ा खेलेगा, लेकिन आउट हो जा रहा है, लेकिन इनके पास एक चांस है खेलने के लिए। और वाइस कैप्टन आजम खान भी एक मैच में परफॉर्म किया तो इस मैच में भी चांस बनता है कि परफॉर्म करके दे सकता है। बाकी कोई भी डाउट हो आपको मैच और सेशन खेलना है तो राठौर प्रिडिक्शन जीरो सेवन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे जाके ज्वाइन करिए मैच और सेशन के लिए। Seven four two eight five two five seven six seven पे कांटेक्ट करिए मैच के लिए, सेशन के लिए। और dream eleven point of view से जिसको भी ड्रीम इलेवन टीम चाहिए, अपडेटेड टीम हमेशा मैच से पहले डाला जाता है हमारे Telegram चैनल पे, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, जाके ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए bye bye, love you, take care, good night.